हेलो फ्रेंड्स नमस्ती कैसी हो आप सब तो आज मैं आपके साथ टी टाइम स्नेक्स की रेस्पी शेयर करूंगी जिसे हम दही और सूजी से बनाएंगे आप इस रेस्पी को बच्चों के टिफिन में भी रख सकते हैं तो जिसके लिए मैंने एक कटोरी दही लिया है एक कटोरी सूजी नमक स्वादनु साथ आदा कटोरी पानी और इसको डालकर हम इसका बारिक पेस्ट बना लेंगे तो पेस्ट हमें इसी तरह से चाहिए इसको एक बरतन में डालेंगे इसमें डालेंगे कट्दुकस के हो प्याज, गाजर, हरी मिर्च, करी पत्ता अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है तो चार से पांस मिनट के लिए से ढखकर रख देंगे आधा पैकिट इनो कर डालेंगे हिनो को अच्छी तरह से मिलाएंगे, गैस के बरतन रखेंगे इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा सा देसी घी, गैस को सिम रखेंगे और एक एक चम्माच हम इसमें डाल देंगे, गैस को हमें सिम ही रखना है तीन से चार मिट के लिए ठके रख देंगे तीन से चार मिट के बाद यह उपर से सुखा सा हो जाएगा तो इसे हमें पलट देना है तो यह आसानी से पलटा जाएगा गैस को थोड़ा सा तीज करतेंगे और दो से तीन मिट के लिए इसे डखकर फिर पकाएंगे दो से तीन मिट बाद इसको पलट देंगे तो हमारी सूजी और दहीं की रैस्पी बनके बेकुल तयार है तो मार्टी टाइम इसने इस बनके बेकुल तयार है